नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9NEWS और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल में इन दिनों ममता बनर्जी की जो जिंदगी है वो कहीं ना कहीं बीजेपी के घेरे के बीच में जो है घिसती हुई नजर आ रही है। एक के बाद एक बड़ी कार्रवाई ममता बनर्जी पर हो रहा है और जाहिर सी बात है कि उनकी सरकार गिरने का खतरा अब लगातार बढ़ता जा रहा है। उनके ऊपर ये खतरे की लकीर जो है वो मंडरा रही है और इसको रोकने का काम वो नहीं कर पा रही है, बल्कि दूसरी तरफ से जो है वो फंसती हुई और नजर आ रही है। क्यों हम ऐसा कह रहे हैं, चलिए हम आपको बता देते हैं। आपने बीते दिनों ये कहानी तो सुनी ही थी कि ममता बनर्जी के कई सारे नेता जो है पकड़े गए, जो उन्होंने अपने घर के अंदर पैसे छिपा के रखे थे, जिसमें सबसे बड़ा नाम पार्थ चटर्जी का निकल करके आया था। पार्थ चटर्जी के नाम के बाद जो है अब यहाँ पर एक और नया नाम सामने निकल करके आया है। हम आपको चलिए पूरा मामला बता देते हैं। दरअसल यहाँ पर जो है पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस नेताओं की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है। इस बार तृणमूल विधायक और जंगीपुर के पूर्व मंत्री जाकिर हुसैन के घर में कुबेर का खजाना बरामद हुआ है। आपको बता दें कि आयकर विभाग को हुसैन के घर, ऑफिस, गोदाम, फैक्ट्री से 11 करोड़ रुपए बरामद किए गए हैं। आयकर विभाग ने जंगीपुर के अलावा दिल्ली और कोलकाता में भी अभियान चलाया। अभी तक कुल 15 करोड़ रुपए की वसूली की जा चुकी है। दरअसल टीएमसी विधायकों के खिलाफ लगातार इनकम टैक्स की छापेमारी जारी और इसी के तहत जो है ये कार्रवाई भी की गई और इस कार्रवाई के बाद देखा यह गया कि एक बार फिर से कुबेर का खजाना जो है ममता बनर्जी के विधायक के खेमे से मिला है। इस बार फिर से उनके विधायकों के ऊपर सवाल उठ गया और सवाल भी ऐसा जिसको लेकर के अब ये जवाब दे पाना ममता बनर्जी के लिए बेहद मुश्किल होता जा रहा है कि उनके खेमे का एक एक विधायक पकड़ता जा रहा है और वो रंगे हाथ दिखाई दे रहा है, जिसमें उनके पास जो है भ्रष्टाचार और तमाम मुद्दों को से जुड़े हुए पैसे जो है वो उन्हीं के जेब से मिल रहे हैं। किस तरीके से उन्होंने जो है यहाँ पर पैसे अपने जेब में भरे हैं उसकी तमाम यहाँ जो कहानी है वो सामने निकल करके आ रही है। देखिए, इस बार बीजेपी को भले ही ममता बनर्जी ने हरा दिया 2022 के चुनाव के दौरान, लेकिन 2022 के चुनाव के बाद आगामी चुनाव में तृणमूल कांग्रेस को क्या यहाँ पर बीजेपी बड़ी आसानी से नहीं हरा देगी? आप लोग को नहीं लगता? क्योंकि देखिए यहाँ पर ममता बनर्जी की छवि जो है वो लगातार गिरती जा रही है। पिछली बार भी कुछ ही हद से वो यहाँ पर जो है जीती थी, लेकिन उनका पूरा का पूरा खेमा इस वक्त जो है बीजेपी से कई गुना पीछे अब जाता हुआ नजर आ रहा है, जो इस बात की ओर जरूर इशारा कर रहा है कि ममता बनर्जी के खेमे के ऊपर जो है इतनी बड़ी ढिलाई इस बात की ओर जरूर इशारा कर रहा है कि जल्द ही उनकी सरकार के ऊपर एक बड़ा खतरा मंडराने वाला है। फिलहाल इस पूरे मुद्दे को सुनने के बाद अब आप लोग का क्या तर्क है कमेंट सेशन में जरूर बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9NEWS।